Hi guys, welcome to CE. और आज की इस वीडियो में हम इस LED driver module के बारे में पढ़ेंगे। पूरी डिटेल, पूरा जो इसकी working है मैं आपको समझाऊंगा कैसे वर्क करता है। और ये इसकी एलईडी स्ट्रिप है, इसमें 25 एलईडीज लगी है सीरीज पे है सारी। और ये जो हमारा जो मॉड्यूल है इसमें बेसिकली एक आउटपुट कैप है, एक इनपुट कैप है। ये जो आप देख रहे हो ये एक इंडक्टर है और एक फ्यूजेबल रजिस्टर, ब्रिज रेक्टिफायर और इसकी जो मेन आईसी है BP2831 वो है, और कुछ सपोर्टिव कंपोनेंट्स है। सो मैंने इसका सर्किट डायग्राम ये बना के रखा हुआ है आप लोग के लिए। सो बेसिकली इसमें क्या होता है ना, जो हमारी ये मेन आईसी है इसमें एक drain to C S pin के बीच में एक मॉसफेट लगा हुआ है, पाँच सौ वोल्ट का ये मॉसफेट है और यही मेन स्विचिंग करता है। तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे सब कुछ वर्क कर रहा है। यहाँ पे एक सिंपल एफ वन बाईस ओम का फ्यूजेबल रजिस्टर है, आउटपुट या कहीं भी शॉर्ट सर्किट होता है तो ये फ्यूज हो जाएगा मेन, और मे भी कुछ कंपोनेंट्स को बचा ले <coughs> सॉरी। उसके बाद एक सेफ्टी कैपेसिटर है वाई वन क्लास का फोर सेवेंटी पिको फेरेट का, जो कि ई एम आई सप्रेशन है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस पे इसको सप्रेस करता है, क्योंकि कहाँ कहीं भी स्विचिंग होती है ना, जैसे आपने एस एम पी एस में देखा होगा, तो वहाँ पर ये चीज़ ज़रूरी हो जाती है। और इस पर अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए ना तो कमेंट पे ज़रूर बताना, मैं एक पूरी डिटेल वीडियो इसी टॉपिक पे बना दूंगा। और ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर हो गया, और यहाँ पर हमारा एक आउटपुट पे कैप लगा है जो कि पल्सेटिंग डीसी को प्योर डी मतलब ऑलमोस्ट प्योर डीसी पे कन्वर्ट करेगा। और यहाँ पर आप देख रहे हो 311 वोल्ट है, because यहाँ पर जो 220 वोल्ट है ना वो आरएमएस होती है, और उससे हम जब रूट टू टाइम्स करते हैं ना तब हमें आके पीक वोल्टेज मतलब कैपेसिटर पीक वोल्टेज से चार्ज होता है, तो हमें 311 वोल्ट आउटपुट में मिलेगी यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद हमारा यहाँ पर को आप देखिए 940K का एक रजिस्टर लगा है जो कि इस कैप को चार्ज कर रहा है धीरे धीरे, है ना। तो क्या होगा कि जैसे जैसे धीरे धीरे यहाँ से वोल्टेज बढ़ेगी ऊपर को, तो 13.8 वोल्ट पे ये IC turn on turn on हो जाएगी, because ना इसका जो थ्रेशोल्ड है, टर्न ऑन थ्रेशोल्ड, यहाँ पे आप देखिए third V C C turn on threshold 13.8 और क्लैम्प वोल्टेज 16.8, ठीक है। क्लैम्प वोल्ट का मतलब क्या है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर बेसिकली जैसे 13.8 हुई तो ये टर्न ऑन होगी आईसी, और धीरे धीरे वोल्टेज बढ़ती जाएगी क्योंकि यहाँ से करंट फ्लो हो रहा है, कैपेसिटर चार्ज होने लगा है ना। तो टर्न थ्रेशोल्ड पर का मतलब 16.8 पे क्लैम्प वोल्टेज कैसे है कि यहाँ पर एक इन्होंने जीनर जीनर लगाया अराउंड 17 वोल्ट का, तो जैसे ही यहाँ पर वोल्टेज 17 वोल्ट से आएगी ना तो जीनर ऑन हो जाएगा और इसे ग्राउंड कर देगा, यानी फिर जितनी भी करंट आएगी ना यहाँ से वो सीधा उस जीनर के थ्रू ग्राउंड हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए इसका जो इस पिन पे वोल्टेज है वो कभी भी 17 वोल्ट से ज़्यादा नहीं आनी चाहिए। अगर 17 वोल्ट से ज़्यादा आ रही है इसका मतलब आपकी जो इंटरनल आपका डायोड मतलब जीनर डायोड है वो ब्रेक डाउन हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर मैंने आपको बताया कि यहाँ पर एक मॉसफेट लगा हुआ है जो कि ड्रेन और सी एस पिन को जोड़ता है। अब यहाँ पर को मेरे केस में क्या है कि 25 एलईडीज़ है और सारी सीरीज पे लगी है, ठीक है। तो करीबन जो हमारी एलईडी है ना वो करीबन 30 मिली एम्प या पच्चीस पच्चीस से 30 मिली एम्प लेती है, ठीक है। तो मेरे को अपना जो आ, अपनी जो मेरे को एलईडी के थ्रू करंट रखनी है ना, उसे 25 से 30 मिली एम्प रखना है। तो उसके लिए यहाँ पर क्या है ना, ये सी सी एस पिन है, यानी करंट सेंस पिन है। इसमें क्या है कि आप यहाँ पर देखिए एक कंपरेटर लगा है सी एस पिन पे, 400 मिली वोल्ट इंटरनल रेफरेंस दे रखा है उसे, यानी कि इस पिन पे अगर 400 मिली वोल्ट से ज़्यादा हो गया, ठीक है, तो क्या होगा ना, ये कंपरेटर देखो प्लस पे ये लगा हुआ है तो ये हाई जाएगा और ये ऑलरेडी हाई है तो इस लॉजिक को ये टर्न ऑन कर देगा और ये इसके गेट को पुल डाउन कर देगा, ठीक है। तो बेसिकली क्या हो रहा है ना, अब हमने यहाँ पर को 7.2 ओम का इसमें 7.2 मतलब 3.6 3 आर थर्टी सिक्सटी के दो रजिस्टर लगे हुए हैं सीरीज पे, तो करीबन 7.2 ओम है, ठीक है। अब मैं इसे कैलकुलेट करूँ ना तो 400, क्योंकि हमने 400 400 मिली वोल्ट का यहाँ पर हमारा रेफरेंस है, 400 डिवाइडेड बाय मैं करता हूँ करीबन कितना 7.2 है ना, हाँ, तो 7.2 ओम, तो इसको मैं निकालता हूँ तो 55 मिली एम्प मेरी जब मेरा टर्न ऑन होगा ना तो मेरी 55 मिली एम्प करंट फ्लो होगी, ठीक है। तो 55 मिली एम्प जैसे ही यहाँ से करंट फ्लो होगी ना तो क्या होगा कि इस, इस पिन पे इसके, इसके अक्रॉस करीबन 400 या उससे ज़्यादा जो है ड्रॉप हो जाएगा, और जैसे ही उससे ज़्यादा ड्रॉप होगा ना तो ये इसे ऑन कर देगा और इसे गेट को डाउन कर देगा, ठीक है। गेट डाउन होगा तो हमारा इंडक्टर टर्न ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या होता है देखो, यहाँ से हमारी करंट आई, मतलब इसने सपोज अभी इस, इस मॉसफेट को ऑन कर दिया है जो इसकी इंटरनल लॉजिक सर्किटरी है, और जैसे ही ये हमारा ऑन होगा ना तो करंट यहाँ से जाएगी, क्योंकि नीचे से जा नहीं सकती। यहाँ पर कोई एक फास्ट स्विचिंग डायोड लगा है, ये रिवर्स बाइज में आ रहा है, तो यहाँ से जाएगी इन एलईडीज़ को ग्लो करते हुए, और एकदम ही वोल्टेज नहीं बढ़ेगी क्योंकि यहाँ पर को आउट इसके अक्रॉस एक कैपेसिटर लगा है, तो कैपेसिटर वोल्टेज की चेंज का अपोज करता है, तो एकदम ही वोल्टेज भी नहीं बढ़ेगी, धीरे धीरे बढ़ेगी वोल्टेज भी, तो एलईडी ग्लो करेंगी। और यहाँ से होते हुए अब जब ये यहाँ से इंडक्टर के थ्रू जाएगी ना तो इंडक्टर सडन चेंज का अपोज करता है, करंट के चेंज का अपोज करता है, तो यहाँ पर कोई ये मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट कर देगा, ठीक है। और यहाँ से होते हुए ये होते हुए यहाँ से ग्राउंड होएगा। इनके बीच मैंने आपको बताया पाँच और छः इनके बीच में एक मॉसफेट लगा हुआ है, ठीक है। तो क्या होगा, यहाँ से करंट गई और यहाँ से होते हुए ग्राउंड हो गई, ठीक है। अब जैसे ये ऑफ हुआ ना, टर्न ऑफ हुआ, तो फिर से जो इंडक्टर है वो चेंज का, करंट के चेंज का अपोज करता है, यानी कि करंट को जीरो नहीं होने देगा, तो ये अपना मैग्नेटिक फील्ड कोलैप्स कर देगा और इस बार ना करंट उल्टे डायरेक्शन में फ्लो होगी, यानी कि नीचे को तो जाएगी नहीं क्योंकि ऑफ हो गया, मॉसफेट ऑफ हो गया, तो करंट ये पुश इंडक्टर जो है इसकी जो एनर्जी है यहाँ को पुश करेगा। अब यहाँ को पुश करेगा तो क्या होगा, यहाँ पर ऑलरेडी कितना 311 वोल्ट है, तो ऊपर तो जा नहीं सकती, तो यहाँ को तो ये जो करंट है यहाँ को फिर एलईडी के थ्रू होते हुए जाएगी, यानी कि जो हमारी जो हमने 55 मिली एम्प निकाला है वो वो एलईडी के अक्रॉस दो बार में जा रही है, ठीक है। तो हमारी एलईडी के अक्रॉस कितनी करंट जाएगी, 55 मिली एम्प डिवाइडेड बाई टू, यानी कि 27 मिली एम्प, जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। और अगर आप इस, इसकी डेटा शीट देखोगे ना तो उसमें भी यही लिखा हुआ है।
ये देखिए आई पीक 400 मिली 400 अपॉन आर सी है जो हम करंट सेंस रजिस्टर लगा रहे हैं, और जितना आएगा ना, और एलईडी के across I peak divided by two. तो ये हमारी, हम इस तरीके से एलईडी के अक्रॉस हम करंट निकाल सकते हैं। सो, और इसमें क्या है कि एक ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन है, यानी कि अगर आउटपुट पे एलईडी के अक्रॉस वोल्टेज बढ़ जाती है तो इस पिन पे आप रजिस्टर की वैल्यू चेंज करके उसे फिक्स कर सकते हैं। ये सब डेटा शीट पे दिया हुआ है कैसे निकालना है, क्या निकालना है। तो ये इसकी मेन working थी और ये जो डेटा शीट है मैं आपको दे दूंगा अगर आप देखना चाहो तो। सब कुछ लिखा है इसमें कि इंडक्टर की वैल्यू कैसे चूज़ करनी है, T on time, T off time, switching frequency, तो सॉरी फॉर द ग्लेयर. और ये देखिए एल, एल की वैल्यू भी आप निकाल सकते हैं यहाँ पे। सो ये इसकी working थी और अब हम इसे फिक्स कर लेते हैं इस
ओके गाइस, फिजिकली मैंने सारा सर्किट चेक कर लिया, सब कुछ ओके है। अब हम इसकी आउटपुट चेक कर लेते हैं कि आउटपुट पे कुछ आ रहा है नहीं आ रहा है। इसके लिए मैंने मल्टीमीटर कनेक्ट कर दिया है और सामने वी डी सी पे रखा है। तो लेट्स सी, सो एक सौ तिहत्तर point seven volt D C.
Guys output पे हमें बेसिकली 75 वोल्ट मिलना चाहिए था बिकॉज 25 एलईडी लगी है सीरीज़ पे और एक वोल्ट एक एलईडी तीन वोल्ट लेती है, तो 25 इंटू तीन यानी 75 वोल्ट, बट 173 वोल्ट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और ऐसा क्यों हो रहा है क्या आप मुझे बता सकते हैं? तो कमेंट पे ज़रूर बताना। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, ऐसा इसलिए हो रहा है बिकॉज जो हमारी मेन इसकी जो आईसी है वो ट्राई कर रही है करंट पुश करने का, बट आउटपुट पे कुछ लगा ही नहीं है तो करंट कैसे पुश होगा। तो इसलिए वो अपनी जो स्विचिंग फ्रीक्वेंसी है या टर्न ऑन टाइम है उसे बढ़ा दे रही है, जिसकी वजह से हमें आउटपुट पर हाई वोल्टेज मिल रहा है। और ये जो ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन पिन है ना, इस पर जो रजिस्टर लगा है इसी के थ्रू हम 175 वोल्ट तक पहुंच पा रहे हैं। अदरवाइज अगर ये नहीं लगा होगा ना तो जो आउटपुट वोल्टेज है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी और आउटपुट कैप को भी ये बर्न आउट कर सकती है। सो ये थी इसकी working और अब एलईडी स्ट्रिप को चेक कर लेते हैं।
सो गाइस, सप्लाई से हमने चेक कर लिया कि ये जो एलईडीज़ है, ये वाली पाँचवीं नंबर की, ये ख़राब है, मतलब ये ओपन है बिल्कुल, और ये वाली शॉर्ट है, यानी कि इसको लगाते ही शॉर्ट हो जा रही है सप्लाई। तो दो एलईडीज़ हमारी ख़राब हुई है और इनमें ऐसा कोई मार्क है नहीं कि ख़राब हो रखी है, बिल्कुल नॉर्मल लग रही है स्टिल। अभी हम उनको रिप्लेस करेंगे। सो मेरे पास यहाँ पर कुछ आ, उसी साइज़ की एलईडीज़ है, तो मैं इनको लगा दूंगा उनकी जगह पे। होप हमारी जो एलईडी है वो ठीक हो जाए। तो चलिए लगाते हैं इन्हें। ओके गाइस, तो दोनों एलईडी हमने रिप्लेस कर दिए, ये देख सकते हैं आप दोनों, और उनको चेक कर लेते हैं आप। ये प्लस ये माइनस देखिए चल रही है, और ये वाली भी चेक कर लेते हैं, ये देखिए ये भी सही है। सो एलईडी <coughs> हमारी अब सही हो चुकी है। अब इसे कनेक्ट कर लेते हैं सर्किट पे। लेट्स सी हमारा सर्किट चलता है या नहीं।
तो लेट्स सी ये चलती है या नहीं, मोमेंट ऑफ ट्रूथ। तो गाइस मैंने कनेक्ट कर दिया, लेट्स सी ओपन ओपन कर रहा हूँ इसे। ये देखिए एलईडी हमारी जल चुकी है और सारी एलईडी बिल्कुल ब्राइट चल रही है, कोई भी ऐसा नहीं है कि डिम या वो है, बिल्कुल सर्किट ओके। अब मैं इसे आधा घंटा चलने दूंगा।
सो होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आप यहाँ तक देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, आप लोग का सपोर्ट चाहिए। और ऐसी ही कोई भी वीडियो आपको चाहिए तो कमेंट पे बताना, हम उस टॉपिक पे वीडियो बना लेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.